बरमूडा ट्रायंगल पिछली पीढ़ी के लिए एक पहेली था, अब पहेली नहीं है। वो एक पुराने ज्वालामुखी की जगह है। नीचे कई छोटी चोटियाँ उठी हुई हैं, समुद्र में नीचे। इटली के तट के आसपास भी यही होता रहता है। तो बरमूडा ट्रायंगल पिछली पीढ़ी के लिए एक पहेली था, अब पहेली नहीं है। इन दिनों कोई जहाज़ बरमूडा ट्रायंगल में जाकर नहीं डूबता।
No ships triangle,
बस वहाँ जहाज़ चलाना मुश्किल है। एक न्यूज़ चैनल पर एक डॉक्यूमेंट्री में दिखाया गया था कि बॉस्फोरस से जहाज़ निकालना कितना मुश्किल है।
showing how it is to
ये समुद्र तुर्की में इस्तानबुल के दो हिस्सों के बीच है, इसे बॉस्फोरस कहते हैं।
is called So,
वहाँ से जहाज़ लेकर जाना मुश्किल है। अब वहाँ आठ रेडार स्टेशन हैं जो आजकल जहाज़ों को निकलने में मदद करते हैं।
station, the ships
पहले कई जहाज़ किसी न किसी चीज़ से टकराकर डूब जाते थे। अब आठ रडार स्टेशन उनका मार्गदर्शन करते हैं, क्योंकि वो थोड़ा जटिल रास्ता है।
stations because it
वो सड़क पर किसी ऐसे मोड़ की तरह है, जहाँ हर दूसरे दिन दुर्घटना होती है।
will be some people will
लोग तुरंत कह देते हैं कि वहाँ कोई भूत है जो दुर्घटनाएँ करवाता है, ताकि और भूत जमा हो जाएँ।
there is ghost
बेंगलुरु मैसूर रोड पर एक जगह है किंगेरी। हर महीने कम से कम तीन से पाँच लोग इस मोड़ पर मरते थे।
every it's just a
वो बस एक चढ़ाई वाली सड़क थी, जिस पर एक नुकीला मोड़ था, नीचे एक रेलवे ट्रैक है, ऐसा एक घुमावदार मोड़ और वो इस तरफ़ जाता था।
this is a climb, it's a railway track, a sharp and
लोग रोज आकर इस पुलिया में टकरा जाते थे। खतरा दुर्घटना क्षेत्र के बोर्ड थे, उन्हें पढ़कर मानो लोग सोचते हों कि उन्हें दुर्घटना करनी चाहिए।
accident. Reading
मैं नहीं जानता कि कितने सौ लोग इस मोड़ पर मारे जा चुके हैं।
how many hundreds
वो मशहूर था। अपनी मोटरसाइकिल पर एक घंटे चौंतीस मिनट में मैसूर से बैंगलोर पहुँचने का मेरा रिकॉर्ड था।
a record going long
सड़कें ऐसी नहीं थीं जैसी आज हैं।
roads were not it is today.
एक दिन मैं पूरी स्पीड से आया और मोड़ने की कोशिश की, मैं लगभग पुलिया में घुस गया था।
Came one day full corner, I
फिर मैं रुका, वापस जाकर गौर से देखा, साधारण चीज़ है, ये ऐसी चीज़ नहीं है जिसे देखना पड़े, मगर ये सड़क बहुत भ्रम में डालती है।
stopped and simple thing, but
यहाँ एक ऊँची चढ़ाई लगती है तो आप हमेशा ज़रूरत से ज़्यादा एक्सेलेटर घुमा देते हैं।
seems to be climb and when
और जब सड़क ऐसे घूमती है, सड़कों को इस तरह बनाना चाहिए, मगर वो थोड़ी इस तरह बनी है।
वो ज़बरदस्त धोखे में डालती है।
I mean, these are things that you normally know.
मतलब ये ऐसी चीज़ें हैं जो आप आमतौर पर जानते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मगर ये सड़क कुछ ऐसी है, पीछे के पेड़, रेलवे ट्रैक, जैसे वो नीचे जाती है और जैसा इसका किनारा है, ये सब मिलकर आँखों को धोखा देते हैं।
This particular because it is the track, all this thing
उस दिन मैं लगभग चला गया था। फिर मैं उस सड़क पर आधे घंटे ऊपर नीचे घूमा, ये जानने के लिए कि आखिर मैं कंट्रोल से बाहर गया कैसे।
up and
और फिर मैंने पाया कि वहाँ ये चीज़ें हैं।
these are happening.
आज वहाँ हाईवे है और उस मोड़ को हटाकर सीधा कर दिया गया है।
And they remove
अब केंगेरी में कोई नहीं मरता, भूत चले गए।
the ghost. So Bermuda
तो इसी तरह बरमूडा ट्रायंगल बस जहाजों के लिए एक मुश्किल जगह है, क्योंकि वो एक पुराने ज्वालामुखी की जगह है।
it's an spears
नीचे कई छोटी चोटियाँ उठी हुई हैं समुद्र में नीचे।
see.
ये पता करके जहाज़ चलाना चाहिए।
This keeps happening around the Italian coast also because
इटली के तट के आसपास भी यही होता रहता है। कुछ जगहों से जहाज़ को ले जाना आसान नहीं होता, उसके लिए थोड़ी कुशलता चाहिए।
navigate
आजकल ऐसा काफ़ी कम हो गया है, कोई बरमूडा ट्रायंगल में जाकर गायब नहीं होता, क्योंकि हर जहाज़ पर बहुत से गैजेट्स होते हैं जो हर चीज़ दिखा देते हैं।
today triangle,
सोनार रीडर्स होते हैं, रेडार, रेडियो ऑल्टीमीटर और कई चीज़ें होती हैं जो आपको लाखों चीज़ें दिखाती हैं।
shows you
तो अब लोग नहीं टकराते।
anymore.
जब जहाज़ के कप्तान जहाज़ों को ऐसी स्थितियों में सिर्फ़ अपनी आँखों और इंद्रियों की काबिलियत से ले जाते थे, तो ऐसी घटनाओं की पूरी संभावना होती थी।
Only their visual capabilities,
तो लोग हमेशा कौतूहल ढूंढते हैं।
people are always
ये कोई बुरी चीज़ नहीं है, क्योंकि ये लोग महत्वाकांक्षी हैं।
these are all uh, to say,
वे रहस्यवाद को जानने की महत्वाकांक्षा रखते हैं, क्योंकि उन्हें कोई तरीका नहीं मिला तो उन्होंने कोई चीज़ ईजाद कर ली।
they didn't find a way instead of discovering,
कुछ खोजने के बजाय उन्होंने कुछ ईजाद कर लिया। तो आप कोई चीज़ ईजाद मत कीजिए, महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि आप कुछ खोजिए।
discovery means it's about truth. Invention means you made it up.
खोज सत्य से जुड़ी होती है, ईजाद मतलब आपकी कल्पना।
Don't make up anything. It's… it's important to open the doors to the existence.
कोई कल्पना मत कीजिए। अस्तित्व के द्वार खोलना महत्वपूर्ण है, न कि कोई कल्पना कर लेना।